Hello guys, आज की वीडियो में हम बताने वाले हैं कि जो हमारा Oppo a78 5G phone है, तो Oppo a78 5G phone की सेटिंग्स पे जाकर जो हमारे फ़ोन में इरेज ऑल डाटा ऑप्शंस है, तो इरेज ऑल डाटा ऑप्शंस का आप यूज़ कैसे कर सकते हैं और जो आपके फ़ोन का डाटा है ऑल डाटा, उसको आप इरेज कैसे कर सकते हैं, तो आज हम वीडियो में बताने वाले हैं कि इरेज ऑल डाटा ऑप्शंस को कैसे इरेज कर पाएंगे Oppo A78 5G phone में और ऑल डाटा को इरेज कैसे कर सकते हैं, तो आज हम बताने वाले हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और साथ में ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। तो वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि फ़ोन के आइकन्स हैं शो हो रहे हैं, तो आपको स्वाइप करना है। स्वाइप करते ही ऑल आइकन्स ओपन हो जाएंगे। सेटिंग्स पे जाना है और क्लिक करते ही फ़ोन की सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। तो जो हमारे फ़ोन में ऑप्शंस आता है कि कैसे आप फ़ोन को erase all data and factory reset कर सकते हैं, तो सिंपली सेटिंग शो हो रही है, तो आपके पास ये ऑप्शन आ जाता है। ऑप्शन आता है आपके फ़ोन में सिस्टम सेटिंग्स। तो सिस्टम सेटिंग्स पे जाते हैं तो आपके पास ये रीसेट ऑप्शंस आ जाएगा। रीसेट ऑप्शंस पे आकर आप इरेज ऑल डाटा ऑप्शन पे टैप कर सकते हैं और टैप करके अपने ऑल डाटा को इरेज कर सकते हैं इस ऑप्शंस के ज़रिए। जैसे गूगल अकाउंट हो गया आपके फ़ोन का, system setting, download music apps and internal storage भी है, उसको भी आप रीसेट कर सकते हैं इस ऑप्शंस के ज़रिए। और जो भी आपका फ़ोन है इस पर टैप करते रीसेट हो जाएगा। तो इस तरह से भी फ़ोन को erase all data and factory reset कर सकते हैं Oppo A78 5G phone में। और सिंपली अगर आपको ऑप्शंस नहीं मिलता है तो आप फ़ोन की सेटिंग्स पे जाकर भी फ़ोन को erase all data factory reset कर पाएंगे। तो जैसे ऑप्शन शो हो रहा है तो आप सर्च करके भी सेटिंग्स पे जा सकते हैं, बस आपको सर्च करना होगा इरेज ऑल डाटा। तो सेटिंग्स पे आप डायरेक्टली जा सकते हैं और डायरेक्टली जाकर यहाँ से सिस्टम सेटिंग्स और ऑल सिस्टम सेटिंग्स को रीसेट भी कर सकते हैं और factory reset भी कर पाएंगे। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें। Thank you.